अब से यदि आपकी कैपेसिटी 20 किलो वज़न उठाने की है या ज़्यादा कोशिश करो तो 25 किलो या 30 केजी वज़न उठा सकते हो। इससे ज़्यादा वज़न उठाओगे तो भगवान आपको उठा लेंगे। तो इन महामानव के हिसाब से आप वज़न उठा लोगे 400 केजी। बताओ। फिर मैंने सोचा ये क्रेन क्यों बनाई थी? ये सदी के महानायक कहाँ पे थे इतने दिन? दोस्तों, ऐसा भी किया जा सकता है पंद्रह वाट की मोटर से 400 वाट का लोड चलाना, पर यह एक राई का पहाड़ बनाने से कम नहीं है। सौ रुपए की मोटर के लिए आपको लगभग पचास हज़ार रुपए का खर्चा करना होगा और गारंटेड वह थोड़े टाइम बाद में फेल ही होगा। और वह कैसे फेल होगा आप कमेंट करके मुझे बताओगे। आजकल यूट्यूब पर चल रहा है फ्री एनर्जी जनरेटर और मुझे लग रहा है यूट्यूब के सर्वर को चलाने के लिए यह फ्री की एनर्जी इन्हीं से मिल रही है। फ्री एनर्जी जनरेटर का बेसिकली मतलब होता है आपको इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए आपको हवा, पानी, सोलर रेज, सूर्य से मिलने वाली ऊर्जा, इनमें से किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। यह महाशय हैं पाकिस्तान से, जो एक फ्री एनर्जी जनरेटर बनाते हैं। और मेरे ख्याल से यूट्यूब पे सबसे पहले फ्री एनर्जी जनरेटर का आइडिया इन्हीं का था। तो अपन इन्हीं के बारे में बात करेंगे। तो इनका जो यह सिस्टम है, इसमें इधर एक मोटर है, इधर एक यह जनरेटर लगा हुआ है और बीच में यह फ्लाईव्हील लगा हुआ है। तो अब इसमें होता क्या है कि पहले मोटर को इलेक्ट्रिसिटी देते हैं बाहर से तो मोटर घूमना शुरू कर देगी तो मोटर से जुड़ा हुआ फ्लाईव्हील घूमेगा और फ्लाईव्हील से जुड़ा हुआ जनरेटर घूमेगा। जब मोटर जनरेटर अपनी स्पीड पर घूमने लग जाएँगे तो यह महाशय मोटर की बाहर की सप्लाई बंद करके जो जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा है, उससे कनेक्ट कर देते हैं। तो अब मोटर का लोड किस पर आ गया? जनरेटर पर। मतलब जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके मोटर को घुमा रहा है और मोटर जनरेटर को घुमा रही है और इसी को बोलते हैं फ्री एनर्जी जनरेटर। और साथ में यह महाशय हमें जनरेटर से कुछ और भी लोड चलाकर दिखाते हैं। अब यह सब देखकर मेरा दोस्त बोला, फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट मैं तो यही बनाऊँगा। और भाई साहब उसने बना भी लिया, खर्च आया पचास हज़ार रुपए का। और भैया प्रोजेक्ट हो गया फेल, प्रोफेसर साहब ने सबमिट नहीं किया फेल प्रोजेक्ट को। और अब वह मोटर और जनरेटर को हाफ़ रेट के अंदर बेचता घूम रहा है और उनको कोई खरीद भी नहीं रहा है। अभी मैं आपको बोलूं भाई साहब दस किलोवाट का जनरेटर है, खरीद लो। तो सबसे पहले आप तो यही कहोगे ना कि करूँगा क्या यार इसका। अभी मैं बताता हूँ यह लोगों को बेवकूफ़ बनाते कैसे हैं। जब फ्लाईव्हील घूमता है मोटर के साथ तो यह कुछ एनर्जी अपने अंदर स्टोर कर लेता है, जिसे पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं। और जब मोटर का लोड जनरेटर पर आता है तो यह फ्लाईव्हील अपनी पोटेंशियल एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में रिलीज़ करना शुरू कर देगा। तो थोड़ी देर तक तो यह फ्लाईव्हील कुछ ना कुछ लोड चलवा देगा, क्योंकि यह फ्लाईव्हील अपनी एनर्जी रिलीज़ कर रहा है। अब होगा क्या, दो चार मिनट बाद में यह फ्लाईव्हील अपनी एनर्जी धीरे धीरे लूज करता चला जाएगा और दो चार मिनट बाद में फ्लाईव्हील की काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो हो जाएगी, तो मोटर जनरेटर दोनों बंद, क्योंकि एक तो जनरेटर पर मोटर का लोड है, ऊपर से यह साइड में दो चार इक्विपमेंट और चला रहे हैं, तो फ्लाईव्हील की पूरी एनर्जी इन्हीं में चली जाएगी और ज़ीरो हो जाएगी।
और यह दो चार मिनट का टाइम होता है ना जिसमें फ्लाईव्हील अपनी एनर्जी रिलीज कर रहा है, इसमें लोगों का कट जाता है। और एक बात मैं आपको बता दूं, इस जनरेटर पर आप मोटर के अलावा और कोई भी लोड नहीं लगाओगे ना तो भी यह दो चार मिनट बाद में बंद हो जाएगी, क्योंकि जनरेटर से मोटर और मोटर से फ्लाईव्हील और फ्लाईव्हील से जनरेटर के बीच में एनर्जी लॉस भी होती है। मोटर जनरेटर में कॉपर लॉसेस होते हैं, फ्रिक्शन और विंडेज लॉसेस होते हैं, तो थोड़ी देर बाद में यह एनर्जी लॉसेस के रूप में जीरो हो जाएगी। अब मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लो एक किलोवाट का जनरेटर है यह और एक किलोवाट की ही यह मोटर है, तो यह जनरेटर जो एक किलोवाट जनरेट करेगा वह यह मोटर पूरा कंज्यूम कर जाएगी और साथ में बीच में लॉसेस भी होंगे तो यह थोड़ी देर बाद में वैसे ही दोनों बंद हो जाएंगे। अब आप में से किसी का ज्यादा तेज दिमाग है तो वह क्या सोचेगा कि मैं एक किलोवाट की मोटर से दो किलोवाट का जनरेटर घुमाऊंगा, तो एक किलोवाट मोटर कंज्यूम कर जाएगी और जो बचा हुआ एक किलोवाट है उससे आप मान लो एक किलोवाट का कोई गीजर चलाते हो, तो जैसे ही जनरेटर पर लोड आएगा पूरा दो किलोवाट का तो जनरेटर मुश्किल से घूमेगा और मुश्किल से घूमेगा तो मोटर को ज्यादा पावर लगानी पड़ेगी। यानी यदि दो किलोवाट का जनरेटर पर लोड है तो दो किलोवाट अकेली यह एक किलोवाट की मोटर ही कंज्यूम कर जाएगी इस जनरेटर को घुमाने के लिए, और ऊपर से यह मोटर फुल लोड पर और चलेगी तो इसमें ज्यादा लॉसेस होंगे और गीजर का लोड तो आपका एक्स्ट्रा ही रह जाएगा और थोड़ी देर बाद में यह सब बंद हो जाएंगे। इन एनर्जी जनरेटर वालों के हिसाब से तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी और जो भी एनर्जी के प्रिंसिपल है वह सब के सब फेल हो गए। अब पता नहीं वह नासा और इसरो से कैसे बचे हुए हैं। अभी इंडिया की जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वह है 375 गीगावाट, जो 31 दिसंबर 2020 के डाटा के अकॉर्डिंग है। अब हमारे घरों में कभी कूलर कभी पंखा एसी लाते ही रहते हैं हम लोग, तो हमारा लोड भी बढ़ता है। तो जब हमारा लोड 375 गीगावाट के पास पहुंच जाएगा तो बिजली कंपनियां और पावर प्लांट लगाएगी और अपनी कैपेसिटी को बढ़ाएगी। कहने का मतलब यदि 375 गीगावाट हम जनरेट करते हैं तो हम इससे कम ही कंज्यूम कर पाएंगे। यदि हमारा लोड 375 गीगावाट से ज्यादा हो जाएगा तो हमारा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। वोल्टेज करंट को कम ज्यादा किया जा सकता है जरूरत के हिसाब से, पर पावर कभी नहीं बदलती, क्योंकि एनर्जी को ना ही तो क्रिएट किया जा सकता है और ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। इसको सिर्फ वन फॉर्म से अनदर फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। असल में कोई फ्री एनर्जी जनरेटर नहीं होता है। एनर्जी जनरेटर वाले ऐसे भी है यूट्यूब पर जिसमें से एक परमानेंट मैग्नेट लगी रहती है और परमानेंट मैग्नेट की एनर्जी से घुमाते हैं रोटर को और फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो भैया परमानेंट मैग्नेट की भी एक उम्र होती है, उसके बाद में वह भी अपनी मैग्नेटिज्म की प्रॉपर्टीज को लूज कर देगी। और सबसे बड़ी बात, जब परमानेंट मैग्नेट को बनाया जाता है तो उसके अंदर एनर्जी पहले स्टोर की जाती है और वही एनर्जी हम वापस निकाल लेते हैं, तो फिर काहे का फ्री एनर्जी जनरेटर। और एक्चुअल प्रोसेस इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, जिसको अपन फिर किसी और वीडियो में बात करेंगे। तो मैं तो आपसे यही कहूंगा कि इन फालतू के झंझट में ना पड़े। आप असल में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना चाहते हैं तो आप अपनी डिमांड के अनुसार सोलर पैनल या विंड मिल लगवा सकते हैं।